आप सभी के बहुत सारे कॉमेंट्स आये थे कि मेरा जो यह आटवा के उसे वाश कैसे करेंगे क्लीन कैसे करेंगे तो मैं आपको बताती हूँ कि कैसे करेंगे आप उसे निकाल लिए और इजीली ले जाकर वाश्रूम में नल के नीचे रख दीजे वो उसका जितना भी चमकने लगेगा और उसे फिर से हेंग कर दीजे है ना बहुत इजी